नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत है हमारे एक नए स्टॉक्स फॉर द वीक के वीडियो में। अभी आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे market के बारे में, हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे सेक्टर के बारे में जहां पे आप लोगों को ध्यान देना चाहिए, और हम लोग डिस्कस करेंगे वो फैक्टर के बारे में जो market को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं। अभी आज मैं कुछ आप लोगों के साथ डिस्कस करूँ ना, उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने ना सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर वाले वीडियो में आप लोगों के साथ तीन स्टॉक शेयर किए थे और वो तीनों स्टॉक में से एक पतंजलि था जिसने ऑलरेडी ब्रेकआउट कर लिया था, और दूसरे दो स्टॉक थे वो था एक शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और शोभा लिमिटेड। अभी शिपिंग कॉर्पोरेशन इंडिया वहां से कुछ 6-7% चला है, शोभा लास्ट वीक में 30% से भी ज़्यादा रनअप दे चुका है और पतंजलि जहां पे था वहीं पे ट्रेड कर रहा है। तो मैं आप लोगों को ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ, उसका रीज़न है because मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि आप लोगों को ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स पे तो ध्यान देना ही चाहिए, बट जो स्टॉक ब्रेकआउट होने वाले हैं, जैसे मैंने वो वीडियो में बोला था आप लोगों को, वो स्टॉक में भी आप लोगों को ध्यान देना चाहिए क्योंकि ऐसे स्टॉक में आप अच्छे रिटर्न्स जनरेट कर सकते हो। अगर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है तो भी प्लानिंग करना पड़ता है, ट्रेडिंग करना है तो भी प्लानिंग करना पड़ता है, बट अगर आप लोगों का कोई ट्रेड पहले से प्लान होता है ना तो आप उसमें ज़्यादा अच्छे से फ़ायदा उठा सकते हो। और आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ लास्ट में एक ऐसा ही स्टॉक शेयर करने वाला हूं जिसमें मैंने अभी से प्लानिंग कर ली है कि आगे इसमें क्या हो सकता है, तो वो मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊंगा। और एक ऐसा स्टॉक शेयर करने वाला हूं जिसने ये वीक में अच्छा ब्रेकआउट दिया है। तो अभी हम लोग आ जाते हैं हमारे market के ऊपर। अभी हम लोग ने देखा कि लास्ट वीक में market जहां पे ओपन हुआ था वहीं पे क्लोज हुआ, कहीं कोई ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं आई। और फ्राइडे इवनिंग को मेरे ख्याल से सेबी की तरफ से एक शॉर्ट सेलिंग के बारे में एक न्यूज़ आया था जिसमें ऐसा बताया था कि आप लोग शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकते। तो बहुत सारे लोग है ना वो न्यूज़ को प्रॉपरली समझ नहीं पाए। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ एक्चुअली क्या है, कोई उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये सारी चीज़ें पहले से ही चल रही थी, पर अभी प्रॉपरली उसके ऊपर गाइडलाइंस आ गई है। अगर आप कोई एक बड़ी इंस्टीट्यूशनल हो तो आप लोग Intraday में शॉर्ट नहीं कर सकते, और अगर आप कोई आ, समझो आपके पास कोई स्टॉक है ही नहीं, मतलब आप उसको शॉर्ट नहीं कर सकते, और जो खास करके एफ एन ओ में नहीं है तो, तो ये जो न्यूज़ है ना इसमें कोई बड़ा इम्पैक्ट नहीं होने वाला है market में, कोई अच्छी या पॉजिटिव न्यूज़ नहीं मानी जा सकती, मतलब इतनी बड़ी नहीं मानी जा सकती क्योंकि ये ऑलरेडी सब चीज़ें पहले से ही चल रही थी, अभी थोड़ी लाइन अप होके सिस्टमेटिकली हो गया है। अभी अगर हम लोग ने देखा लास्ट वीक में market एक फ्लैट क्लोजिंग हुआ था, तो अभी हम लोग चार्ट में जाके देखते हैं कि इंडेक्स में क्या लग रहा है, कौन से सेक्टर पे ध्यान देना चाहिए, और इन the end में आप लोगों को स्टॉक बताऊंगा। तो अभी पहले आप लोग ये जो चार्ट देख रहे हो ये हमारा निफ्टी का मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है।
अभी मैं यहाँ पे पहले वाली ड्राइंग्स हटा देता हूँ। अभी देखो, मैं एक चीज़ में बहुत अच्छी तरीके से मानता हूँ और समझता हूँ कि मार्केट अगर अच्छा रनअप ले लेता है ना तो मार्केट थोड़ा कूल डाउन करता है, मार्केट या स्टॉक कोई भी हो जाए। अभी आप देखो लास्ट दो महीने से निफ्टी ने ऑलमोस्ट 14-15 परसेंट का रैली ले लिया है, तो शायद आने वाला जनवरी मंथ जो अभी हमारा चल रहा है वो शायद साइडवेज हो सकता है या फिर थोड़ा बहुत करेक्शन हमारे ये मंथ में आ सकता है। अभी आप लोग वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे तो आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली दिखेगा कि हमने एक अच्छी रैली ली है। और अगर आप डेली टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे तो अभी आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली दिखेगा कि मार्केट थोड़ी रैली लेता है, कूल डाउन करता है, वापस रैली लेता है, थोड़ा करेक्शन आता है, वापस हो जाता है। तो अभी हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो अभी हमारा जो रिसेंट हाई है वो है जो 21,835 है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो हमारा 21,500 है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमारा जो है वो है 21,000 या 20,900 के आसपास का। तो अगर हम 21,500 ब्रेक करते हैं तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि 20,900 आ सकता है। तो अगर आप मुझसे पूछो कि आपका इंडेक्स में व्यू क्या है तो मेरा व्यू अभी कोई ना पॉजिटिव भी है ना नेगेटिव भी है। मैं थोड़ा कंसर्न रहूँगा मार्केट को लेकर। मार्केट ऊपर जाएगा तो ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज मार्केट ने ऑलरेडी एक अच्छा रनअप ले लिया है। अगर थोड़ा करेक्शन मार्केट में होता है तो मैं हैप्पीली कोई स्ट्रॉन्ग स्टॉक में वापस से एंट्री करने की सोचूंगा। अगर आप बैंक निफ्टी का चार्ट देखोगे तो कोई ज़्यादा चेंज नहीं है यहाँ पे। बैंक निफ्टी में भी अगर आप देखोगे ना तो लास्ट दो महीने में ऑलमोस्ट फोर्टीन, फोर्टीन एंड हाफ परसेंट का रैली हुआ है। तो ये महीने में मेरा बैंक निफ्टी का सेम व्यू रहेगा। अगर आप वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट बैंक निफ्टी में देखते हो तो आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे पता चलेगा कि बैंक निफ्टी का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो उसका प्रीवियस डबल टॉप था, अभी जो सपोर्ट बनेगा विच इज़ 46,370। और अगर आप डेली टाइम फ्रेम का चार्ट देखोगे तो बैंक निफ्टी में हमारा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस अभी जो है वो है 48,630 और सपोर्ट ऑब्वियसली छोटा सपोर्ट 47,477 का है। तो ये लेवल्स पे हमें अभी ध्यान देना चाहिए। बट मैं अभी भी आप लोगों को फ्रैंकली बोलता हूँ कि मार्केट में मैं ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ। I am waiting for a good correction. But अभी देखो हम लोगों को ये तो पता नहीं होता है ना कि करेक्शन कब आएगा। तो हम लोग एक चीज़ ये कर सकते हैं कि आप लोग जो ज़्यादा लीवरेज लेके जो पोजीशन होल्ड करते हो ना वो लीवरेज कम कर दीजिए, थोड़ा लो रही है मार्केट में, low in the sense position size में लो रही है। अगर आप जनरली हज़ार या दो हज़ार क्वान्टिटी से ट्रेड करते हो तो अभी आप हज़ार के नीचे आ जाइए, क्योंकि मार्केट गिरेगा तो आप लोगों को अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी मार्केट में। अभी अगर हम लोग सेक्टर्स की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि लास्ट वीक में IT ने अंडर परफॉर्म किया, मेटल, ऑटो ये सारे ने अंडर परफॉर्म किया।
और जो टॉप परफॉर्मेंस था वो realty, media, pharma, oil and gas और पीएससी सेक्टर से आया है। अभी देखो, मैंने आप लोगों को कुछ हफ्ते पहले ही शोभा के बारे में बताया था और उसके पहले बहुत टाइम पहले डीएलएफ के बारे में बताया था। तो अभी मार्केट में रियलिटी सेक्टर बहुत ही अच्छा कर रहा है, उसके बाद अभी मीडिया सेक्टर है और फार्मा सेक्टर है। तो आज का जो हमारा जो स्टॉक है ना, जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जिस जो मेरी वॉच लिस्ट में है, वो मीडिया सेक्टर से ही है, बट वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। बट ओवरऑल अगर हम लोग सेक्टर्स की बात करें तो लास्ट वीक मार्केट ठीक ही था। अगर हम लोग लास्ट मंथ की बात करें तो अगेन वहाँ पे भी रियलिटी सेक्टर ही है और लास्ट मंथ में भी ओवरऑल सारे लोगों ने सही किया था। तो अभी देखो, ये तो रहा हमारा मार्केट और सेक्टर्स के बारे में बात। अगर हम लोग एफआईएस की बात करें तो लास्ट के पाँच दिन में एफआईएस ने तीन दिन बाइंग की थी, दो दिन सेलिंग की थी और इसमें भी कोई इतने बड़े नंबर इतने बड़े छोटे नहीं थे जो हमें टेंशन लेना चाहिए। अगर मैं डॉलर इंडेक्स की बात करूं तो अभी वो 102.43 के आसपास ट्रेड कर रहा है। इसका 100 के आसपास है ना एक सपोर्ट अभी बन रहा है और वहां से कंटिन्यूसली बाउंस बैक ले रहा है। अगर मैं इंडिया विक्स की बात करूं तो अभी ये वीक में इंडिया विक्स का क्लोज जो आया है वो 12.63 है, ऑलमोस्ट दो पॉइंट इंडिया विक्स नीचे आया है, तो ये एक अच्छी बात है। क्रूड ऑयल की बात करें तो 73.81 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर मैं यूएसडी आईएनआर की बात करूं तो अभी 83.07 के आसपास ट्रेड कर रहा है। यूएसडी में भी थोड़ा करेक्शन आया है, मेरे ख्याल से 40 या 30 पैसे का, ये एक अच्छी बात है और अगर करेक्शन आता है तो हमारे मार्केट के लिए और अच्छी बात है। अभी देखो, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि अगर आप लोग पहले से ही ट्रेड प्लान करते हो तो आप लोगों को उसका कितना अच्छा फ़ायदा हो सकता है। मुझे अभी भी पता है, जब भी मैंने आप लोगों के साथ सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर वाले वीडियो में शोभा के बारे में बताया था, उसके बाद शोभा थोड़ा बहुत नीचे आया था और वो वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ सारी बातें क्लियर की थी कि किसके ऊपर ब्रेकआउट है, कहाँ पे देखना चाहिए, कहाँ पे नहीं। तो बहुत सारे लोग हैं ना, वो थोड़ा स्टॉक नीचे गिरता है वैसे कमेंट करना चालू हो जाते हैं कि अरे सर ये तो नीचे आ गया, अभी इसका क्या करे। तो बात समझो, अगर ट्रेड एक्टिविटी नहीं हुआ है तो वो नीचे जाए या पूरा लोअर सर्किट लग जाए, उससे हमें क्या लेना देना। ट्रेड एक्टिव होने के बाद इंपॉर्टेंट होता है क्या होता है क्या नहीं होता है। तो आज के वीडियो में पहले मैं आप लोगों को एक ब्रेकआउट वाला स्टॉक बता देता हूं और वो स्टॉक का नाम है केसीपी लिमिटेड। अभी ये जो स्टॉक है ना, इसके बारे में मैंने देखा, ये कंपनी सीमेंट का और शुगर का बिजनेस करती है और इसका सीमेंट का बिजनेस 70% से ज़्यादा है और शुगर का बिजनेस I think 20% जितना है और थोड़ा बहुत बिजनेस जो है वो पावर का भी है, बट पावर का कुछ इसका ज़्यादा बिजनेस नहीं है, 2-3% का ही है। तो अभी ये मुझे क्यों पसंद आया? क्योंकि इसके फंडामेंटल अच्छे हैं? नहीं नहीं, उसके लिए नहीं। मैं एक Price action ट्रेडर हूँ और वॉल्यूम बेस्ड प्राइस बेस्ड काम करता हूँ। तो अभी देखो, आप लोग इसका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट देख रहे हो और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि मतलब इन द 2018 जनवरी मंथ में इसका हाई था 171 और अगर मैं एक रेंज बनाऊँ तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि जनवरी 2018 में इसका जो एक रेजिस्टेंस का रेंज था ना, वो था 171 से 162। अभी आप ये वीक में बहुत ही क्लियरली देख सकते हो, इसने ऑलरेडी एक अटेम्प्ट किया था अगस्त 21 में, पर ब्रेकआउट नहीं हुआ। पर अभी आप ये वीक में बहुत ज़्यादा क्लियरली देख सकते हो कि ये स्टॉक ने एक बहुत ही अच्छे प्राइस के साथ एक बड़ा ब्रेकआउट किया है। अभी इसका क्लोजिंग 181 के आसपास आया है और आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसमें वॉल्यूम भी बहुत स्ट्रॉन्ग हुआ है। तो ये स्टॉक एक हिसाब से बहुत अच्छा ब्रेकआउट माना जाता है और अगर आप इसके मतलब अपसाइड कितना जा सकता है अगर हम वो कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप लोगों को इसका Price action का रेंज निकालना पड़ेगा और वो रेंज निकाल के आप लोगों को ब्रेकआउट के बाद ऐड करना है। तो आप लोगों को पता चलेगा कि इसका जो अपसाइड पोटेंशियल है वो समवेयर अराउंड 297 तक का आ रहा है। तो ये स्टॉक आप लोग अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर रखिए। आप लोगों को आपके Short term इन्वेस्टमेंट के लिए ये स्टॉक ज़रूर देखना चाहिए। मैं आप लोगों को रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि Price action और वॉल्यूम एनालिसिस के बेसिस पे अभी कौन सा अच्छा है। और अगर ये स्टॉक ने 140 या 150 के नीचे क्लोज दिया तो ये स्टॉक वीक हो जाएगा, वो चीज़ आप ज़रूर ध्यान दीजिए। और अगर आप लोगों को इसमें बाइंग भी करनी है ना तो अपना एनालिसिस ज़रूर करना, मेरे बोलने पे कभी कुछ मत करना बिकॉज मेरा व्यू रॉन्ग भी हो सकता है। अभी आज हम लोग एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं ना जिसने अभी तक ब्रेकआउट नहीं किया है, बट उसमें एक बहुत अच्छा पैटर्न बन रहा है और वो एक पैटर्न जो है वो एक बुलिश पैटर्न होता है। और ये पैटर्न अगर आ, समझो डाउन साइड में आता है तो वो भी एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत सारी अच्छी मिल रही है तो मैंने आप लोगों को सोचा वो बता दूँ। और वो स्टॉक का नाम है डिश टीवी। अभी आप लोग जो डिश टीवी का चार्ट देख रहे हो ना, ये मंथली टाइम फ्रेम का देख रहे हो। और अभी यहाँ पे मज़े की बात क्या है कि ये स्टॉक लिस्ट हुआ था मेरे ख्याल से 2007 में। एक बार हम लोग इसका बीएसई का भी डेटा देख लेते हैं तो हम लोगों को ज़्यादा आइडिया मिल जाएगा। येस, 2007 में ही लिस्ट हुआ था। कभी क्या होता है ना, एनएसई और बीएसई के डेटा में थोड़ा बहुत फ़र्क होता है क्योंकि एनएसई में बाद में लिस्ट होता है, बीएसई में पहले होता है। तो अभी आप यहाँ पे देखो, इसका लिस्टिंग हुआ था, उसके बाद इसने हाई मारा था 142। तो हम लोग एक बार 142 के यहाँ पे एक लाइन बना देते हैं हमारे रेफरेंस के लिए। ये टारगेट नहीं है उसका, ऐसा मत सोचना कि उसका टारगेट है। उसके बाद ये स्टॉक नीचे गिर गिर के ऑलमोस्ट ये कोविड के टाइम पे इसने लो मारा था थ्री रुपीज़ एटी पैसा। ओ, अगर हम लोग भगवान होते तो शायद तीन रुपये अस्सी पैसे में ले लेते। बट मैं अभी आप लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये स्टॉक में कभी भी अपसाइड मोमेंटम या अच्छा कोई चीज़ बना ही नहीं है। अभी ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आया है, तो आप यहाँ पे देखो कि ये स्टॉक ने यहाँ से लो बना के इसने यहाँ पे लो बनाना बंद कर दिया कोविड में। उसके बाद ये स्टॉक है ना एक बड़े कंसोलिडेशन रेंज में चला गया था और अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो कंसोलिडेशन का जो रेंज बन रहा था वो जो हम लोग असेंडिंग ट्रायंगल बोलते हैं ना, वो पैटर्न में बनता है, क्योंकि इसके जो लोज है वो कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और इसका जो हाई है, अगर आप यहाँ पे देखोगे इसके जो हाई है वो ऑलमोस्ट इक्वल है। तो इसको क्या बोलते हैं, ये पैटर्न को ascending triangle pattern. और किसी स्टॉक में बॉटम में असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है तो वो एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ होती है और अगर वहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो हम लोगों को एक अच्छा अपसाइड टारगेट मिल सकता है। मैंने आप लोगों के साथ थोड़े महीने पहले, I think in the month of December ही मैंने शायद आप लोगों के साथ वोकार्ट फार्मा के बारे में शेयर किया था। उसमें भी डाउन साइड में inverse head and shoulder pattern बन रहा था, बट वो ब्रेकआउट हो चुका था। यहाँ पे अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना, नहीं तो ये इक्कीस रुपये से सत्रह रुपया होगा, आप लोग मैसेज करना चालू कर दोगे। तो ये स्टॉक का जो ब्रेकआउट है वो 2440 के ऊपर इसका ब्रेकआउट कंफर्म होगा। अभी ये स्टॉक 2165 चल रहा है और अगर ये स्टॉक में समझो ना ब्रेकआउट होने के बाद, प्लीज़ ये चीज़ ध्यान से सुनिए, ब्रेकआउट होने के बाद अठारह रुपया तोड़ दिया तो ये स्टॉक वीक हो जाएगा, पर इसका ब्रेकआउट ही होगा चौबीस रुपया चालीस पैसे के ऊपर। अभी ये स्टॉक में ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ये स्टॉक में ब्रेकआउट हो सकता है। और अभी मैं इसमें वॉल्यूम ऐड करूंगा तो आप लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे कि ये स्टॉक में पहले कभी इतने वॉल्यूम्स हुए ही नहीं थे जितने 2019 के बाद होना शुरू हुआ। तो इसका मतलब ये है कि ये स्टॉक को बॉटम में कोई एक्यूमुलेट कर रहा था और एक्यूमुलेट करने के टाइम पे ये पैटर्न क्रिएट हुआ है। अगर ये स्टॉक का हमें अपसाइड टारगेट कैलकुलेट करना है तो अगेन हम लोगों को ये असेंडिंग ट्रायंगल का जो रेंज है ना वो कैलकुलेट करके ब्रेकआउट के बाद ऊपर डाल देना है। और अगर आप यहाँ पे एक लाइन बनाते हो तो आप लोग एक चीज़ देख सकते हो कि असेंडिंग ट्रायंगल का रेंज का टारगेट आ रहा है 43 और इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो आ रहा है 4225। तो मैं हमेशा हमारे स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि पैटर्न और सपोर्ट रेजिस्टेंस हमेशा सही सेम ही होते हैं अगर आप प्रॉपर ढूंढो तो। तो अगर ये 2440 के ऊपर जाता है तो इसका नेक्स्ट टारगेट बनता है 4260 और 2440 के ऊपर जाने के बाद अगर इसने फिर से अठारह रुपया ब्रेक कर दिया तो ये ट्रेड फेल हो सकता है। तो आप लोग ये स्टॉक को ज़रूर वॉच लिस्ट में रखिए। ये स्टॉक में आने वाले टाइम में एक अच्छा मूवमेंट बन सकता है, बन सकता है। अभी ये स्टॉक में बना नहीं है क्योंकि चौबीस रुपया चालीस पैसे के ऊपर ही इसका ब्रेकआउट होगा। ये मैं घड़ी घड़ी क्यों बोल रहा हूँ, because बहुत सारे लोग हमारा जो वीडियो देखते हैं ना वो ये चीज़ नहीं समझ पाते कि एक ट्रेड को प्लान करना और वो ट्रेड एक्टिवेट होना दोनों अलग चीज़ होती है। और मैं आप लोगों को कोशिश करता हूँ लाइव चीज़ समझाने की।
तो ये है हमारा वो स्टॉक जो स्टॉक में आपको ध्यान देना चाहिए आने वाले टाइम में। अगेन मैं आप लोगों को डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि यहाँ पे कोई भी मैं आप लोगों को बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। जो भी चीज़ है मैं आप लोगों को Price action और वॉल्यूम एनालिसिस के बेसिस पे सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे आप लोगों को स्टॉक का एनालिसिस करना चाहिए, कैसे ट्रेड प्लान करना चाहिए, कैसे आप लोगों को काम करना चाहिए। तो बस ये था हमारा आज का ये वीडियो। अभी आप लोगों को मैं एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप लोगों को ऐसी और अच्छी तरीके से बहुत सारी चीज़ें सीखनी है तो आप हमारा वन ईयर का प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप लोगों को Swing Trading के बारे में सीखना है तो आप Swing Trading का हमारा Webinar जो हुआ था उसकी रिकॉर्डिंग भी परचेस कर सकते हो। दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप लोगों को ट्रेडिंग और ये इन्वेस्टमेंट शुरू करना है और आप लोगों के पास ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप हमारे साथ ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट खोल सकते हो। आप लोगों को मैं सिर्फ एक चीज़ बता देता हूँ, कोई मैं आप लोगों के साथ एफिलिएट लिंक शेयर नहीं कर रहा हूँ। मैं ऑलरेडी 2011 से एंजल वन में ब्रोकर हूँ, तो मैं पहले से यही काम कर रहा था। अगर आप हमारे पास अकाउंट ओपन करते हो तो आप लोगों को कोई एडिशनल सर्विस नहीं मिलेगी। आप लोगों का जो ब्रोकरेज प्लान है वो डिस्काउंट वाला ही रहने वाला है जो अभी मार्केट में सब लोग देते हैं। बट येस, आप लोगों को सर्विस मिलेगी मेरी ऑफिस से। अगर आप लोगों को कुछ इशू होती है तो आप हमारे यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो। अगर आपका अकाउंट हमारे पास है तो ये सर्विस मैं आप लोगों को दे सकता हूँ जो सर्विस आप लोगों को दूसरे ब्रोकर्स नहीं दे सकते। तो बस यही सारी चीज़ें आप लोगों को बतानी थी। और अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पे जो ये पैटर्न के बारे में बताया ना, ऐसे पैटर्न्स के बारे में हम, मैंने और सुनील गुज्जर ने मिलके एक बुक बनाई है जिसके अंदर हमने बहुत सारे chart patterns के बारे में डिस्कस किया है और उसके अंदर ऑब्वियसली हमने ascending triangle pattern के भी बारे में बताया है। तो आप लोग हमारी बुक भी परचेस कर सकते हो, उसकी लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पे देखो, chart pattern सीखने से आप लोग कोई प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन जाओगे, बट ऑब्वियसली आपके एनालिसिस में थोड़ा फ़र्क पड़ जाएगा कि कौन सी chart pattern क्या होती है, कहाँ पे कौन सी chart pattern का आना इंपॉर्टेंस है और ये सारी चीज़ें। तो आप लोग वो बुक ज़रूर लीजिए और आप लोग उसके बारे में रिव्यू दीजिए कि आप लोगों को कैसा लगा वो बुक लेके। तो बस ये था हमारा आज का ये वीडियो। अगर आज का ये वीडियो हमारा आप लोगों को पसंद आया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अगर आप लोगों को लगता है कि मैंने कुछ अच्छी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर की है तो आप लोग अपने फ्रेंड के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए। और आप लोगों ने हमें लास्ट ईयर तो टू लाख सब्सक्राइबर तक तो नहीं पहुंचाया, बट एटलीस्ट अभी तो ट्राई करिए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। हम लोग टू लाख के ऑलमोस्ट नज़दीक है, आप लोगों के सब्सक्राइब करने के कारण हम लोग टू लाख तक पहुंच सकते हैं। तो बस ये था हमारा आज का ये वीडियो। मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ ऐसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।